नमस्कार, मैं हूं सत्यपाल और आप देख रहे हैं CWB Hindi News. शक संवत 1946, विक्रम संवत 2081, आज भाद्रपद मास के शुक्ल पक्ष की द्वादशी तिथि और दिन रविवार है। तदनुसार अंग्रेजी तारीख 15 सितंबर सन 2024। सबसे पहले एक नज़र आज की सुर्खियों पर। हरियाणा विधानसभा चुनाव के बीच बीजेपी को झटके पर झटका, एक ही दिन में तीन बड़े नेताओं ने छोड़ी party. State Bank of India दे रहा है पशुपालन के लिए 10 लाख रुपए तक का लोन, बताएंगे कैसे मिलेगा इसका लाभ, पूरी अपडेट। सरसों के भाव में आई तेजी, बताएंगे आज के सरसों के ताज़ा मंडी भाव। किसानों के लिए खुशखबरी, इस तारीख से शुरू होगी धान, बाजरा, मूंग और मक्का की सरकारी खरीद। फाइनल परीक्षा से पहले सीबीएसई ने देश भर के करोड़ों विद्यार्थियों के लिए लागू किया ये बड़ा बदलाव। हरियाणा कौशल रोजगार निगम के तहत ड्राइवर के पदों पर भर्ती, बताएंगे पूरी अपडेट। हरियाणा में कौशल रोजगार निगम के कर्मियों को मिली जॉब सिक्योरिटी, कर्मचारियों में खुशी की लहर। हरियाणा एसएससी ने जारी की टीजीटी भर्ती परीक्षा की विभिन्न श्रेणियों के लिए रिवाइज्ड आंसर की। एचकेआरएन कर्मचारियों के लिए खुशखबरी, सैनी सरकार ने बढ़ाया वेतनमान, अब हर महीने मिलेगी इतनी सैलरी। और धान उत्पादक किसानों के लिए खुशखबरी, सरकार ने एक्सपोर्ट से हटाया प्रतिबंध, भाव में बढ़ोतरी की जगी उम्मीद। और अब खबरें विस्तार से। हरियाणा में कुछ समय के बाद मानसून की विदाई होनी तय है। उससे पहले हो रही बरसात के कारण मौसम खुशनुमा बना हुआ है। सभी जिलों में पारा भी लुढ़क चुका है। बरसात के चलते दिन का तापमान 4.2 डिग्री सेल्सियस से कम आ चुका है। मौसम विशेषज्ञों का मानना है कि बंगाल की खाड़ी में एक कम दबाव का क्षेत्र बनने के चलते आगामी सत्रह सितंबर तक बरसात की संभावना बनी हुई है। मौसम विशेषज्ञों ने जानकारी दी है कि बंगाल की खाड़ी से नमी वाली हवाएं अपना असर दिखा रही है, जिस कारण कई जिलों में हल्की से मध्यम बरसात देखने को मिल रही है। मौसम विभाग के अनुसार माने तो उन्नीस से पच्चीस सितंबर के बीच दक्षिण पश्चिम मानसून की वापसी हो सकती है। आमतौर पर 17 सितंबर से मानसून वापस लौट जाता है। वहीं 15 अक्टूबर तक पूरे भारत से मानसून सीजन खत्म हो जाता है। हरियाणा में नौकरी की तलाश कर रहे युवाओं के लिए अच्छा मौका है। हरियाणा कौशल रोजगार निगम में जल्द ही ड्राइवर के पदों पर भर्ती निकलने वाली है। दसवीं पास युवा एचकेआरएन के तहत ड्राइवर के पद पर आवेदन कर पाएंगे। आपको बता दें कि हरियाणा कौशल रोजगार निगम के तहत ड्राइवर के 1500 पदों पर यह भर्ती की जाएगी। इन पदों के लिए आवेदन प्रक्रिया जल्द ही शुरू होगी। कहा जा रहा है कि पदों के लिए रजिस्ट्रेशन प्रक्रिया इस महीने के अंत तक शुरू हो जाएगी। ऐसे में अगर आप भी इन पदों के लिए रजिस्ट्रेशन करना चाहते हैं तो आपके पास दसवीं पास योग्यता तथा ड्राइवरी लाइसेंस होना जरूरी है। ऐसे में जिन्होंने भी अभी तक एचकेआरएन रजिस्ट्रेशन में अपना ड्राइविंग लाइसेंस अपलोड नहीं करवाया है, वह जल्द से जल्द इसे अपलोड करवा ले। जल्द ही पदों के लिए आवेदन प्रक्रिया प्रारंभ होने जा रही है। इसके बाद आप आवेदन कर पाएंगे। इन पदों के लिए शैक्षणिक योग्यता भी केवल दसवीं पास रखी गई है। ऐसे में अगर आपके पास दसवीं के पास की योग्यता है और साथ में ड्राइविंग लाइसेंस भी है तो आप आवेदन कर पाएंगे।
हरियाणा विधानसभा चुनाव में पीएम नरेंद्र मोदी शनिवार को कुरुक्षेत्र से अपने चुनाव प्रचार की शुरुआत कर दी है। प्रधानमंत्री दोपहर बाद गीता की धरा से जन आशीर्वाद रैली को संबोधित करने पहुंचे। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हेलीकॉप्टर से कुरुक्षेत्र विश्वविद्यालय पहुंचे, जहां सीएम Nayab Saini ने उन्हें रिसीव करने गए तो पीएम नरेंद्र मोदी मंच पर पहुंचे तो सीएम Nayab Saini ने पगड़ी पहनाकर उनका स्वागत किया। पीएम नरेंद्र मोदी ने जय श्री कृष्ण और राम राम के संबोधन के साथ रैली में संबोधन शुरू किया। उन्होंने हरियाणवी अंदाज में कहा कि मन्ने इस धरती पर आने के घना अच्छा लग रहा है। पीएम नरेंद्र मोदी ने मंच से कहा कि कांग्रेस देश की एकता पर लगातार हमला कर रही है। भाजपा को बदनाम करने के लिए उसको भारत को बदनाम करने में शर्म नहीं आ रही है। आज भी कांग्रेस अर्बन नक्सल का नया रूप बन गई है। कांग्रेस को अब झूठ बोलने में कोई शर्म नहीं आती है। आज तो हालत ये हो गई है कि कांग्रेस ने आज तो हालत ये हो गई है कि कांग्रेस के राज में कर्नाटक में गणपति जी को भी सलाखों के पीछे डाला जा रहा है। पूरा देश आज गणेश उत्सव मना रहा है तो वहीं कांग्रेस विघ्नहर्ता की पूजा में भी विघ्न डाल रही है। पीएम नरेंद्र मोदी ने कहा कि भारत में सबसे बड़ा दलित, ओबीसी और आदिवासी विरोधी अगर कोई है तो वो कांग्रेस का परिवार है। अभी इन लोगों ने कहा है कि अगर सरकार में आए तो दलितों और पिछड़ों का आरक्षण खत्म कर देंगे। यही इस परिवार की सच्चाई भी है। ये लोग एमएसपी को लेकर कितना शोर मचाते हैं, जबकि हमारा हरियाणा देश का वो राज्य है जो चौबीस फसलें एमएसपी पर खरीदता है। मैं कांग्रेस वालों से पूछता हूँ कि जो कर्नाटक और तेलंगाना में कितनी फसलें इन्होंने एमएसपी पर खरीदी है, वहाँ किसानों को कितना एमएसपी देते हैं। अगर कांग्रेस में दम है तो कर्नाटक और तेलंगाना में अपनी किसान योजनाएं क्यों नहीं लागू करती। पीएम नरेंद्र मोदी ने कहा कि हमने कांग्रेस की सरकार का वो दौर देखा है, विकास का पैसा सिर्फ एक ही जिले तक सीमित रह जाता था। इतना ही नहीं, वो पैसा किस किस के जेब में जाता था, इसको भी हरियाणा का बच्चा बच्चा जानता है। धर्म नगरी की धरती से मोदी उत्तर हरियाणा की छह जिलों की तेईस विधानसभा सीटों के मतदाताओं को साधने के लिए आए थे। हरियाणा में विधानसभा चुनाव को लेकर राजनीतिक सरगर्मियां तेज हो चुकी हैं। टिकट कटने से नाराज नेताओं के बगावत का सिलसिला लगातार जारी है। कुछ नेता बतौर निर्दलीय प्रत्याशी चुनाव रण में ताल ठोक चुके हैं, तो वहीं कुछ अपने राजनीतिक वजूद को बचाने के लिए दूसरे दलों का दामन थामते हुए नजर आए। इसी कड़ी में लगातार तीसरी बार सत्ता हासिल करने की योजना बना रही बीजेपी को तीन बड़े नेताओं ने झटके दिए हैं। करनाल में दिग्गज नेता एवं पूर्व मंत्री जयप्रकाश गुप्ता उर्फ जेपी ने बीजेपी का दामन छोड़ दिया है। करनाल विधानसभा सीट से वो टिकट की दावेदारी पेश कर रहे थे, लेकिन पार्टी ने उन्हें दरकिनार करते हुए जगमोहन आनंद को प्रत्याशी घोषित कर दिया है। वहीं बाढड़ा विधानसभा सीट से टिकट कटने के बाद पूर्व विधायक एवं बीजेपी किसान मोर्चा प्रदेश अध्यक्ष सुखविंदर सिंह मांडी, इन्होंने भी बीजेपी छोड़ दी है, वो कांग्रेस में शामिल हो चुके हैं। वो पिछले करीब दस साल से बीजेपी से जुड़े हुए थे। इस बार वो बाढड़ा विधानसभा सीट से टिकट की मजबूत दावेदारी पेश कर रहे थे, लेकिन बीजेपी ने यहाँ से उमेद सिंह पातुवास को टिकट थमाया है। वहीं हिसार जिले के बरवाला नगर परिषद के चेयरमैन रमेश बैटरीवाला ने भी भारतीय जनता पार्टी को अलविदा कह दिया। बैटरीवाला बरवाला विधानसभा सीट से बीजेपी के टिकट पर चुनाव लड़ना चाहते थे, लेकिन पार्टी ने यहां से रणबीर गंगवा को प्रत्याशी बनाया है।
हरियाणा के लाखों युवाओं के लिए खुशखबरी है। हरियाणा सरकार की तरफ से सीईटी की परीक्षा करवाने की तैयारी कर ली गई है। ग्रुप सी और ग्रुप डी दोनों श्रेणियों के लिए यह परीक्षा आयोजित करवाई जाएगी। हरियाणा कर्मचारी चयन आयोग ने इसके लिए अभी से तैयारियां शुरू कर दी हैं। पंजाब एवं हरियाणा हाईकोर्ट में हल्फनामा भी दिया गया है कि अक्टूबर से दिसंबर के बीच सीईटी की परीक्षा आयोजित करवाई जाएगी। एक बार सीईटी पास करने वाला अभ्यर्थी तीन साल तक भर्ती के लिए पात्र होगा। दरअसल पिछली बार ग्रुप सी और ग्रुप डी की दोनों परीक्षाएं एनटीए यानी कि नेशनल टेस्टिंग एजेंसी के माध्यम से करवाई गई थी, लेकिन इस बार परीक्षा को लेकर काफी सवाल उठे थे, किंतु इस बार सरकार एनटीए के बजाय खुद परीक्षा करवाएगी। सरकार की तमाम कोशिशों के बावजूद ग्रुप सी की सीईटी 2022 में और ग्रुप डी की सीईटी 2023 में संपन्न हुई। इसके बाद अभ्यर्थियों को नई परीक्षा का इंतजार है। हरियाणा कर्मचारी चयन आयोग के अधिकारियों का कहना है कि अक्टूबर से दिसंबर के बीच में परीक्षा आयोजित करवा ली जाएगी, लेकिन संभावना है कि यह परीक्षा हरियाणा में इस बार नवंबर महीने में आयोजित करवाई जाएगी। आगामी विधानसभा चुनाव के चलते कांग्रेस पार्टी ने प्रदेश में प्रचार के लिए 40 स्टार प्रचारकों की लिस्ट जारी कर दी है। इस लिस्ट में कांग्रेस अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे, राहुल गांधी, प्रियंका गांधी, सोनिया गांधी के साथ हिमाचल प्रदेश के मुख्यमंत्री सुखविंदर सिंह सुक्खू, पंजाब कांग्रेस अध्यक्ष अमरिंदर सिंह राजा वरिंग, नेता प्रतिपक्ष प्रताप सिंह बाजवा, पंजाब के पूर्व मुख्यमंत्री चरणजीत सिंह चन्नी के नाम शामिल है। इस लिस्ट में अशोक गहलोत, सचिन पायलट, पूर्व मुख्यमंत्री भूपेंद्र सिंह हुड्डा, कांग्रेस हरियाणा अध्यक्ष उदयभान, कुमारी शैलजा, रणदीप सुरजेवाला, विनेश फोगाट, दीपेंद्र हुड्डा, अजय माकन, बीरेंद्र सिंह, भूपेश बघेल, जयप्रकाश, राजबब्बर, सतपाल ब्रह्मचारी, सुप्रिया श्रीनेत, कैप्टन अजय यादव, अलका लांबा और बजरंग पुनिया जैसे दिग्गजों के नाम शामिल हैं। कांग्रेस ने प्रदेश की नब्बे सीटों में से नवासी सीटों पर अपने प्रत्याशी उतारे हैं। भिवानी विधानसभा सीट कांग्रेस ने सीपीआई एम को दी है। बता दें कि प्रदेश की नब्बे विधानसभा सीटों के लिए पांच अक्टूबर को मतदान होगा, तो वहीं आठ अक्टूबर को मतगणना होगी और नतीजे आएंगे। नामांकन दाखिल करने की प्रक्रिया पहले खत्म हो चुकी है। हरियाणा में कौशल रोजगार निगम यानी एचकेआरएन और आउटसोर्सिंग पॉलिसी पार्ट एक और पार्ट दो के आधार पर लगे कर्मियों के लिए बड़ी खुशखबरी है। प्रदेश में अनुबंधित कर्मचारियों को नौकरी की सुरक्षा के लिए नया अध्यादेश पारित हो चुका है। पारित आदेश को राज्यपाल की स्वीकृति से इस अध्यादेश से एक लाख बीस हजार अनुबंधित कर्मचारियों को लाभ दिया जाएगा। इसमें गेस्ट टीचर भी शामिल होंगे, जिन्हें सभी सुविधा प्रदान की जाएगी। हरियाणा चीफ सेक्रेटरी तिलक राम ने जॉब सिक्योरिटी का पत्र जारी कर दिया है। इस नए अध्यादेश के अनुसार बात करें, किसी भी सरकारी अधिकारी, कर्मचारी या फिर किसी अन्य व्यक्ति या प्राधिकरण के खिलाफ कोई भी कानूनी कार्रवाई नहीं की जा सकेगी। पात्र अनुबंधित कर्मचारी रिटायरमेंट की उम्र तक कार्यरत बने रहेंगे। इस अध्यादेश से कौशल रोजगार निगम व आउटसोर्सिंग पॉलिसी पार्ट एक और पार्ट दो के आधार पर लगे कच्चे कर्मचारियों को लाभ मिलेगा। हर साल एक जनवरी और एक जुलाई को अनुबंधित कर्मचारियों के मानदेय में बढ़ोतरी होगी। एक साल की सेवा के बाद सालाना वेतन वृद्धि, डेथ कम रिटायरमेंट ग्रेजुटी और मेटरनिटी एक्ट के तहत मिलने वाले सभी लाभ दिए जाएंगे। पीएम जन आरोग्य योजना, चिरायु एक्सटेंशन योजना के तहत अनुबंधित कर्मचारियों के परिवारजनों को स्वास्थ्य सुविधाओं का लाभ भी मिलेगा। खबरों की माने तो सैनी सरकार एचकेआरएन के तहत कार्यरत कर्मचारियों के मासिक वेतन में आठ परसेंट की बढ़ोतरी की है। जानकारी के अनुसार बता दें कि सैनी सरकार ने बेसिक वेतन उन्नीस हजार नौ सौ रुपए से लेकर चौबीस हजार सौ रुपए कर दिया है। वेतन बढ़ोतरी पहली जुलाई से लागू होगी। जुलाई व अगस्त का एरियर प्रदेश सरकार की ओर से दिया जाएगा।
जल्द ही केंद्रीय माध्यमिक शिक्षा बोर्ड यानी सीबीएसई द्वारा 2025-26 की वार्षिक परीक्षाओं के लिए रजिस्ट्रेशन प्रक्रिया आरंभ होने जा रही है। इससे पहले ही बोर्ड द्वारा नौवीं और ग्यारहवीं के विद्यार्थियों के लिए दिशा निर्देश जारी किए गए हैं। बोर्ड द्वारा रजिस्ट्रेशन करवाने वाले विद्यार्थियों की जन्म तिथि लिखने के तरीके में बदलाव हुआ है। जारी हुई अधिसूचना के मुताबिक बता दें कि अब विद्यार्थियों को जन्म तिथि और वर्षों को अंकों में तो महीनों को अक्षर में अंकित करना होगा। यह पैटर्न रजिस्ट्रेशन के अलावा परीक्षा में भरे जाने वाले आवेदन पत्र और प्रमाण पत्र पर भी लागू किया जाएगा। उदाहरण के तौर पर अगर किसी विद्यार्थी का जन्म 1 फरवरी 2005 को हुआ है तो इसे zero एक dash F E B dash दो हज़ार पाँच लिखा जाएगा। बता दें कि पहले जन्म तिथि अंकों में दर्ज की जाती थी, इससे कई परेशानियां सामने आती थी। दिन और महीने को भी समझने में काफी दिक्कतें आती थी, लेकिन अब लागू की गई इस नई व्यवस्था के बाद किसी भी प्रकार का कोई असमंजस नहीं रहेगा। इसके अलावा बोर्ड में विवरण भेजे जाने के बाद उसमें कोई सुधार नहीं किया जा सकेगा। अब परीक्षाओं के परिणाम जब तक नहीं घोषित होंगे तब तक किसी भी प्रकार का बदलाव नहीं किया जा सकेगा। केंद्र सरकार की अमृत भारत योजना के तहत देश भर में कई रेलवे स्टेशनों के आधुनिकीकरण और नवीनीकरण का काम बड़ी तेजी से हो रहा है। इसी कड़ी में उनतीस करोड़ रुपए की लागत से उत्तर पश्चिमी रेलवे बीकानेर मंडल के हिसार रेलवे स्टेशन की तस्वीर बदलने का कार्य लगभग पूरा होने की कगार पर पहुंच चुका है। सभी कार्य पूरा होने पर स्टेशन पर एयरपोर्ट जैसा नजारा देखने को मिलेगा। इसके तहत स्टेशन भवन के समरूप बड़े स्तर पर सुधार कार्य, स्टेशन की ओर आवाजाही वाले रूट में अलग अलग एंट्री व exit point, boundary wall, circulating area में सौंदर्यकरण, टू व्हीकल व फोर व्हीकल वाहनों के लिए अलग अलग पार्किंग की व्यवस्था, बुकिंग ऑफिस, रिटायरिंग रूम आदि में सुधार व नए टॉयलेट ब्लॉक्स का काम लगभग पूरा हो चुका है। इसके अलावा एलईडी लाइटिंग और दीवारों पर आर्ट वर्क भी किया जाएगा। सभी सुविधाओं तक दिव्यांगजनों की पहुंच बनाने के लिए भी उपयुक्त साइनेज बनाए जाएंगे। स्टेशन में लाइटिंग से संबंधित काम होंगे। ग्रीन एनर्जी प्रोडक्शन के लिए सोलर प्लांट भी लगाया जाएगा। वहीं करीब साढ़े सोलह करोड़ रुपए की लागत से बारह मीटर चौड़े फुट ब्रिज का भी निर्माण किया जाएगा। रेलवे स्टेशन पर कैंटीन हॉल का निर्माण पूरा हो चुका है। अब यात्रियों को गुणवत्तायुक्त अच्छा भोजन मिलेगा। हरियाणा कर्मचारी चयन आयोग यानी एचएसएससी की तरफ से हाल ही में टीजीटी के विभिन्न पदों पर भर्ती की गई है। वर्तमान में आयोग की तरफ से एक नोटिस जारी किया गया है। इसके अनुसार बात करें तो अभ्यर्थियों को सूचित किया गया है कि प्रारंभिक शिक्षा विभाग हरियाणा की विभिन्न श्रेणियों के अंतर्गत विज्ञापन संख्या जीरो दो ओब्लिक दो हजार तेईस के अंतर्गत टीजीटी के विभिन्न पदों के लिए आयोग ने जो लिखित परीक्षाएं आयोजित की थी उनमें से विभिन्न पदों एवं श्रेणियों के लिए संशोधित उत्तर कुंजी हरियाणा सरकारी चयन आयोग की website W W W dot H S S C dot G O V dot in पर अपलोड कर दी गई है। विभिन्न श्रेणियों के लिए रिवाइज्ड आंसर की आयोग की आधिकारिक वेबसाइट पर उपलब्ध है। उम्मीदवार यहां से अब आंसर की चेक कर सकते हैं। हरियाणा में विधानसभा चुनाव की गहमा-गहमी के बीच किसानों के लिए एक अच्छी खबर सामने आई है। खाद्य नागरिक आपूर्ति एवं उपभोक्ता मामले विभाग की अतिरिक्त मुख्य सचिव डॉक्टर सुमिता मिश्रा ने बताया कि सूबे में धान की न्यूनतम समर्थन मूल्य यानी एमएसपी पर खरीद तेईस सितंबर से शुरू होकर पंद्रह नवंबर तक चलेगी। उन्होंने बताया कि धान की सरकारी खरीद के लिए दो सौ मंडियां और खरीद केंद्र बनाए गए हैं। वहीं बाजरा और मूंग की सरकारी खरीद एक अक्टूबर से शुरू होकर पंद्रह नवंबर तक होगी। मक्का की खरीद बीस सितंबर से शुरू होगी और पंद्रह नवंबर तक चलेगी। बाजरे की खरीद के लिए इक्यानवे खरीद केंद्र खोले गए हैं, तो वहीं मूंग की खरीद के लिए अड़तीस मंडियां खोली गई हैं। उन्होंने बताया कि बीस सितंबर से मक्का की खरीद शुरू होगी जो पंद्रह नवंबर तक चलेगी। मक्का की खरीद के लिए उन्नीस मंडियां यानी कि खरीद केंद्र खोले गए हैं। जिन लोगों के आधार कार्ड 10 साल पुराने हैं, भारतीय विशिष्ट पहचान प्राधिकरण द्वारा उन्हें अपने आधार कार्ड को अपडेट करवाने के बारे में दिशा निर्देश जारी किए गए हैं। अब सरकार द्वारा इसकी डेडलाइन को आगे बढ़ा दिया गया है। अब 14 दिसंबर तक बिना किसी अतिरिक्त शुल्क के आधार कार्ड अपडेट करवाया जा सकेगा। बता दें कि इससे पहले आधार अपडेट करवाने की डेडलाइन 14 सितंबर निर्धारित की गई थी। अब 14 दिसंबर तक बिना किसी अतिरिक्त शुल्क के आधार कार्ड को आप अपडेट करवा सकते हैं। इसे आप अपने नजदीकी UIDAI केंद्र या फिर आधार सेवा केंद्र इस पर अपडेट करवा सकते हैं। इसके लिए आपको पहचान पत्र का प्रमाण और पते के प्रमाण के दस्तावेज जमा करवाने होंगे। अगर आपके आधार कार्ड में कोई ऐसा फोन नंबर जुड़ा हुआ है जो अभी काम नहीं कर रहा है तो आप अपने नजदीकी आधार नामांकन केंद्र में जाकर ऑनलाइन इसे भी अपडेट करवा सकते हैं। भारत सरकार समय समय पर कई प्रकार की योजनाएं लागू करती रहती है, जिसके द्वारा ग्रामीणों को वित्तीय सहायता मिल रही है। आज हम आपको SBI यानी स्टेट बैंक ऑफ इंडिया की पशुपालन लोन योजना के बारे में जानकारी देंगे, जिससे कि आप पशुपालन लोन प्राप्त कर सकते हैं। भारत सरकार ने पशुपालन को प्रोत्साहन देने हेतु एक विशेष लोन योजना की पहल की है। इस योजना के तहत खासकर ग्रामीण क्षेत्रों में रहने वाले किसानों और पशुपालकों को पशुपालन कार्य के लिए आर्थिक सहायता प्रदान की जाती है। यदि आप इस योजना का लाभ उठाना चाहते हैं तो किसी भी सरकारी बैंक में आवेदन कर सकते हैं, क्योंकि सभी बैंकों पर सरकार की निर्धारित नीतियां समान रूप से लागू होती हैं। जिन लोगों ने पहले से पशुपालन से संबंधित व्यवसाय स्थापित किया हुआ है और इसे और आगे बढ़ाना चाहते हैं, वे भी इस योजना का लाभ उठा सकते हैं। लोन प्राप्त करने के लिए यह जरूरी है कि आवेदनकर्ता का बैंक खाता उसी शाखा में होना चाहिए जहां से वह लोन लेना चाहता है। पशुपालन लोन योजना के तहत लोन पर ब्याज दर सात परसेंट से शुरू होती है और यह दर लोन की राशि पर निर्भर करती है। इस योजना में एक लाख साठ हजार रुपए तक के लोन पर कोई भी संपत्ति गिरवी रखने की आपको कोई आवश्यकता नहीं पड़ेगी, यानी कि यह लोन कोलेट्रल मुक्त होता है। हालांकि एक लाख साठ हजार रुपए से अधिक की लोन राशि के लिए कोलेट्रल आवश्यक होता है और इस स्थिति में लोन राशि गिरवी रखी गई संपत्ति के मूल्य पर आधारित होती है। पशुपालन लोन के लिए कोई भी अधिकतम सीमा निर्धारित नहीं की गई है और किसानों के समूह भी इस योजना के तहत आवेदन कर सकते हैं। आवश्यक दस्तावेजों की बात करें तो आधार कार्ड, पैन कार्ड, निवास प्रमाण पत्र, आय प्रमाण पत्र, जाति प्रमाण पत्र, बैंक खाता, व्यवसाय संबंधी प्रोजेक्ट रिपोर्ट और पासपोर्ट साइज के फोटो होनी चाहिए। यदि आप SBI Bank के पशुपालन लोन लेना चाहते हैं तो आपको सबसे पहले बैंक की शाखा में जाकर आवेदन करना होगा। यदि सब कुछ योजना के नियमों के अनुरूप होता है तो बैंक द्वारा आपको लोन राशि मुहैया करवा दी जाएगी। आज हमें हरियाणा और राजस्थान की कुछ चुनिंदा मंडियों के भाव प्राप्त हुए हैं, जो कि इस प्रकार से हैं। ऐलनाबाद मंडी की बात करें तो सरसों का ताजा भाव ऐलनाबाद मंडी में पाँच हजार सात सौ पचास से लेकर छह हजार तीन सौ पिचहत्तर रुपए प्रति क्विंटल रहा। ग्वार का भाव चार हजार सात सौ पचास से पाँच हजार पचास रुपए प्रति क्विंटल। मूंग के भाव की बात करें तो पैंसठ सौ रुपए से लेकर चौहत्तर सौ रुपए प्रति क्विंटल है।
अरंडी का भाव बावन सौ रुपए से लेकर पचपन सौ रुपए प्रति क्विंटल, गेहूं का भाव ऐलनाबाद मंडी में पच्चीस सौ से लेकर पच्चीस सौ चालीस रुपए प्रति क्विंटल और मूंगफली का भाव ऐलनाबाद मंडी में इकतीस सौ से लेकर बयालीस सौ ग्यारह रुपए प्रति क्विंटल चल रहा है। वहीं धान पंद्रह सौ नौ के भाव की बात करें तो तेईस सौ से लेकर सत्ताईस सौ बावन रुपए प्रति क्विंटल ऐलनाबाद मंडी में है। वहीं सिरसा मंडी की बात करें तो सिरसा मंडी में नरमा का भाव छह हजार से लेकर सात हजार दो सौ पच्चीस रुपए प्रति क्विंटल, सरसों का ताजा भाव सत्तावन सौ से लेकर चौसठ सौ पच्चीस रुपए प्रति क्विंटल, वहीं ग्वार का भाव पैंतालीस सौ रुपए से लेकर पांच हजार एक सौ बानवे रुपए प्रति क्विंटल, चना का ताजा भाव सात हजार से सात हजार चार सौ रुपए प्रति क्विंटल, मूंग का भाव पचपन सौ से लेकर बहत्तर सौ रुपए प्रति क्विंटल, गेहूं का ताजा भाव सिरसा मंडी में चौबीस सौ से लेकर पच्चीस सौ पचास रुपए प्रति क्विंटल चल रहा है। जौ का ताजा भाव सिरसा मंडी में साढ़े अठारह सौ रुपए से लेकर इक्कीस रुपए प्रति क्विंटल और पंद्रह सौ नौ धान का भाव इक्कीस सौ से लेकर अट्ठाईस रुपए प्रति क्विंटल सिरसा मंडी में चल रहा है। वहीं सिवानी मंडी में ग्वार के भाव की बात करें तो तिरपन सौ तीस रुपए प्रति क्विंटल, चना सात हजार छह सौ बीस रुपए प्रति क्विंटल, मूंग सात हजार सात सौ पचास रुपए प्रति क्विंटल, मोठ बासठ सौ रुपए प्रति क्विंटल और सरसों चालीस लैब का भाव सिवानी मंडी में छह हजार तीन सौ पचास रुपए प्रति क्विंटल है। गेहूं का ताजा भाव छब्बीस सौ दस, बाजरा चौबीस सौ पच्चीस रुपए प्रति क्विंटल, तारामीरा का भाव बावन सौ रुपए प्रति क्विंटल और जौ का भाव सिवानी मंडी में बाईस सौ सत्तर रुपए प्रति क्विंटल चल रहा है। सरसों के कुछ भाव और भी मंडियों से हमें प्राप्त हुए हैं जो कि इस प्रकार से हैं। राजस्थान की राजधानी जयपुर से सरसों का ताजा भाव की बात करें तो छह हजार नौ सौ पच्चीस रुपए प्रति क्विंटल से लेकर छह हजार नौ सौ पचास रुपए प्रति क्विंटल है। वहीं दिल्ली में सरसों का ताजा भाव पैंसठ सौ पचास से लेकर छियासठ सौ रुपए प्रति क्विंटल, अलवर मंडी में छियासठ सौ रुपए प्रति क्विंटल, राजस्थान की खैरथल मंडी में छियासठ सौ रुपए प्रति क्विंटल, बरवाला मंडी में छह हजार एक सौ से लेकर छह हजार एक सौ पचास रुपए प्रति क्विंटल और चरखी दादरी हरियाणा में सरसों का ताजा भाव छह हजार पाँच सौ रुपए से लेकर छह हजार पाँच सौ पचास रुपए प्रति क्विंटल है और चरखी दादरी में ही खल का ताजा भाव सत्ताईस सौ पच्चीस रुपए प्रति क्विंटल है। इस हफ्ते सोने व चांदी के दामों में तेजी देखने को मिली है। पिछले शनिवार यानी सात सितंबर को सोना इकहत्तर हजार नौ सौ इकतीस रुपए पर था, जो अब तिहत्तर हजार चवालीस रुपए प्रति दस ग्राम के स्तर पर पहुंच गया है। यानी इस हफ्ते इसकी कीमत में एक हजार एक सौ तेरह रुपए की बढ़ोतरी देखने को मिली है। वहीं चांदी की बात करें तो ये पिछले शनिवार को तिरासी हजार तीन सौ अड़तीस रुपए पर थी, जो अब छियासी हजार एक सौ रुपए प्रति किलोग्राम के स्तर पर पहुंच गई है। इस हफ्ते इसकी कीमत दो हजार सात सौ बासठ रुपए बढ़ी है। वहीं दिल्ली में दस ग्राम बाईस कैरेट सोने की कीमत अड़सठ हजार चार सौ दस रुपए और दस ग्राम के ही चौबीस कैरेट सोने की कीमत चौहत्तर हजार छह सौ दस रुपए है। वहीं एक डॉलर का रेट तिरासी रुपए अठासी पैसे के स्तर पर पहुंच गया है। आज खबरों में बस इतना ही। देखते रहिए आपका अपना हरियाणा का सबसे बेहतरीन news channel CWB Hindi news. नमस्कार। इसी आशा के साथ आपका दिन शुभ रहे।